Hello everyone, welcome again to Crafted_Class. So जैसे कि हम लास्ट क्लास में क्वेश्चंस कर रहे थे रेशनलाइजेशन से, और मैंने आपसे कहा था कि हम कुछ और क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है, रेशनलाइजेशन की हेल्प से ही कुछ और क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है, कुछ एक दो तरीके से क्वेश्चंस और पूछ लेता है वो, तो उसी को आज हम कंटिन्यू करेंगे और फिर नंबर सिस्टम को हम फिनिश करेंगे एकेडमिकली। ठीक, चलो यहाँ पहले एक क्वेश्चन रिपीट कर देता हूँ जैसा हमने लास्ट क्लास में किया था। तो मैंने एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ मैं, rationalise the denominator, rationalise the denominator of, तो क्वेश्चन लिखते हैं, let suppose three by root five plus root two. ठीक है, मुझे क्या करना है, इसको रेशनलाइज करना है, किसको, डिनोमिनेटर को। तो मैं जानता हूँ रेशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है। रेशनलाइजेशन का मतलब होता है आप जिस भी पार्ट को रेशनलाइज कर रहे हो उसको किसी एक वैसे ऐसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करना जिससे कि वो नंबर आपका क्या हो जाए, रेशनल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए। और उसके लिए हमने एक ट्रिक सीखी थी, जैसे कि three by root five plus root two है और हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है। और डिनोमिनेटर में मेरी दो टर्म्स हैं, कितनी टर्म्स हैं डिनोमिनेटर में, दो टर्म्स हैं। तो आप सिंपली क्या करोगे, दोनों टर्म्स के बीच का साइन चेंज करोगे और उसी से मल्टीप्लाई कर दोगे, उसी से क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे। ठीक, तो ये हमने कर दिया, साइन चेंज किया। ठीक, तो आपका न्यूमरेटर तो एज इट इज़ रहेगा थ्री और इंटू में root five minus root two, but आप डिनोमिनेटर्स की जब मल्टीप्लाई करोगे तो आप देख रहे हो कि मेरे पास में दो टर्म्स आ रही हैं, एक root five plus root two आ रहा है और एक आ रहा है root five minus root two. तो एक तरीके से आप ए प्लस बी को ए माइनस बी से मल्टीप्लाई कर रहे हो और A plus B A minus B की आइडेंटिटी होती है A square minus B square, that is root five square minus root two square. ठीक, तो आ जाएगा थ्री इंटू में root five minus root two divided by root five का स्क्वायर हमारा फाइव होगा और रूट टू का स्क्वायर कितना होगा, टू होगा। तो फाइव माइनस टू कितना होगा आपका, थ्री। फाइव माइनस टू कितना बच जाएगा आपका डिनोमिनेटर में, थ्री बच जाएगा, और थ्री से थ्री हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो फाइनली जो आपका आंसर बचने वाला है वो क्या बचने वाला है, root five minus root two. ठीक है, यही मेरा आंसर होगा। अब डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है इसके, डिनोमिनेटर में सिर्फ वन है और वन एक रेशनल नंबर है, और यही करना था मुझे, डिनोमिनेटर को क्या करना था, रेशनलाइज करना था। ठीक है, डिनोमिनेटर को क्या करना था, रेशनलाइज। एक सिंपल था, जैसे लास्ट क्लास में किया था वैसे ही किया। चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं ऐसा ही। नेक्स्ट अगेन एक क्वेश्चन है one by Root three plus root two, root three plus root two minus one. ठीक है, मुझे इस बार भी क्या करना है, डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है। किसको करना है, डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है। बट इस बार प्रॉब्लम यह है कि तीन टर्म्स आ गई हैं। कितनी आ गई हैं, तीन टर्म्स डिनोमिनेटर में। अगर दो होती तो हम क्या करते, उनके बीच का साइन चेंज करते और उसी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते। तो बेटा अगर तीन टर्म्स आ गई ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप उन टर्म्स को क्या कर लो, स्प्लिट कर लो। क्या कर लो, स्प्लिट। तो थोड़ी देर के लिए मैं क्या करूँगा, मैं root three plus root two को एक टर्म मान लूँगा और वन को अलग एक टर्म मान लूँगा। ठीक है, root three plus root two को मैंने एक टर्म मान लिया और वन को अलग एक टर्म मान लिया है। अब कर दो रेशनलाइज। तो अब एक तरीके से आपके पास में दो टर्म्स हैं, एक है root three plus root two और एक है वन। तो जब आप रेशनलाइज करोगे one by root three plus root two, एक टर्म आपकी ये है और माइनस वन एक टर्म ये है। तो हम क्या करेंगे, इनके बीच का साइन चेंज करके मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे। तो ये आ जाएगा root three plus root two plus one divided by root three plus root two plus one. ठीक है, वही किया है मैंने जैसे रेशनलाइजेशन करते हैं। तो न्यूमरेटर में तो वन का multiplication root three plus root two plus one से करोगे तो एज it is रहने वाला है वो root three plus root two plus one, तो उसको तो अभी ऐसे ही रखते हैं। लेकिन डिनोमिनेटर में मेरी फिर से A plus B A minus B की आइडेंटिटी बन रही है, जहाँ पर ए है मेरा root three plus root two और बी है मेरा वन। ठीक है, ए है मेरा root three plus root two और बी है क्या वन, और A plus B A minus B क्या होता है, A square minus B square. ठीक है, तो root three plus root two का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। क्लियर। तो उसको थोड़ा सोल्व करते हैं, root three plus root two plus one divided by root three plus root two का होल स्क्वायर। तो देखो दो टर्म्स का स्क्वायर कर रहे हो आप, यानी कि ए प्लस बी का स्क्वायर है ये। ठीक है, root three plus root two के स्क्वायर को थ्री प्लस टू मत लिख देना, आप root three plus root two का होल स्क्वायर कर रहे हो। ठीक है, root three plus root two का क्या कर रहे हो, होल स्क्वायर, यानी कि ए प्लस बी का स्क्वायर। और ए प्लस बी का स्क्वायर भी आप जानते हो, A square that is root three का square plus B square that is root two का स्क्वायर और माइनस टू ए बी यानी कि two into root three into root two. ठीक है, तो ये आपने क्या लिखा है, root three plus root two का होल स्क्वायर लिखा है, sorry plus root three plus root two का whole square A square plus B square plus two A B, और माइनस वन का square one as it is रहेगा आपका। ठीक है, root three plus root two का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो root three plus root two का स्क्वायर आपका ए प्लस बी का स्क्वायर हो गया, A square plus B square plus two A B, और माइनस वन का स्क्वायर कितना हो गया वन। तो अब देखो root three plus root two plus one divided by root three का स्क्वायर आपका थ्री हो गया, रूट टू का स्क्वायर टू हो गया, plus two into root three into root two, तो टू तो एज it is रहेगा, but root three into root two कितना हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा, और माइनस वन। तो ये आपकी फाइनल टर्म क्या बचेगी, root three plus root two plus one divided by three plus two minus one, three plus two five, five minus one four, और प्लस टू रूट सिक्स। ठीक है, ये आपकी टर्म है। ठीक, बट अभी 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 आपका ये कंप्लीटली रेशनलाइज नहीं हुआ है। ठीक है, क्या कहा मैंने, अभी आपका ये कंप्लीटली रेशनलाइज नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि डिनोमिनेटर में अभी भी मेरी इरेशनल टर्म है। डिनोमिनेटर आपका रेशनलाइज कब होगा? जब आपका कंप्लीटली डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, रेशनल नंबर आ जाएगा। तो इसको थोड़ा सा और सोल्व करना पड़ेगा मुझे। ठीक है, तो करते हैं। तो अब और सोल्व करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक बार फिर से रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा। ठीक है, तीन टर्म्स थी ना, तो पहले स्प्लिट किया आपने दो टर्म और एक टर्म में। ठीक, अब दो टर्म्स आ गई हैं, अब दो टर्म्स आ गई हैं तो अब तो हम जैसे हम क्वेश्चन प्रोसीड अपना करते हैं बिल्कुल वैसे ही करेंगे। Root three plus root two plus one divided by four plus two root six, और four plus two root six का रेशनलाइजेशन जब आप करोगे तो four minus two root six से मल्टीप्लाई और four minus two root six से ही डिवाइड। ठीक है, अब आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा ईजिली। तो न्यूमरेटर वाली टर्म्स है मेरी root three plus root two plus one और इनटू में four minus two root six, और डिनोमिनेटर में फिर से A plus B A minus B लगेगा, तो फोर का square minus two root six का स्क्वायर। ठीक, तो ये आ जाएगा root three plus root two plus one, root three plus root two plus one into में four minus two root six, four minus two root six, आप चाहो तो यहाँ से टू कॉमन भी ले सकते हो four minus two root six से, और डिवाइडेड बाय देखो फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन माइनस इधर टू का स्क्वायर फोर होगा और रूट सिक्स का स्क्वायर कितना होगा सिक्स। ठीक है, टू का स्क्वायर फोर होगा और रूट सिक्स का स्क्वायर कितना होगा सिक्स, तो four into six twenty four, तो आपका सिक्सटीन माइनस ट्वेंटी फोर बचेगा। तो ये आ जाएगा root three plus root two plus one, और देखो यहाँ से मैंने four minus two root six से टू कॉमन ले लिया है, तो मैं टू बाहर ही लिख देता हूँ और आपका ये बच जाएगा टू माइनस रूट सिक्स।
और divided by sixteen minus twenty four आपका कितना हो गया, माइनस एट। और आप टू से इस एट को भी कैंसिल कर सकते हो फोर टाइम्स। तो फाइनली आपका जो फोर नीचे नेगेटिव में है तो ये माइनस का वन बाई फोर मैंने अलग रख लिया है, और बाकी ऊपर क्या बच गया, root three plus root two plus one. ठीक है, चाहो तो आप इनको मल्टीप्लाई भी कर सकते हो आपस में, और इंटू में टू माइनस रूट सिक्स। तो देखो जो भी आपका इरेशनल पार्ट बचा है अब सिर्फ न्यूमरेटर में बचा है। ठीक है, डिनोमिनेटर में आपका सिंपली क्या है, फोर है, जो कि एक रेशनल नंबर है। ठीक है, डिनोमिनेटर में क्या है, फोर, जो कि क्या है, एक रेशनल नंबर है। बस हो गया। ठीक है, अब आप इसको भी आगे सोल्व कर सकते हो, you can expand it. ठीक है, आप इसको भी एक्सपेंड कर सकते हो मल्टीप्लाई करके, root three plus root two plus one एक ब्रैकेट ये है और टू माइनस रूट सिक्स एक ये है। ठीक है, तो एक एक करके पहले टू को मल्टीप्लाई करना पूरे ब्रैकेट में, फिर माइनस रूट सिक्स को करना। ठीक है, तो आप इसको आगे भी एक्सपेंड कर सकते हो। क्लियर? तो बस यही मोटो था इस वाले क्वेश्चन को बताने का कि आपको रेशनलाइज करने के लिए तीन टर्म्स भी आ सकती हैं। ठीक है, रेयरली ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं स्कूल्स में तो, बट आप इनको प्रैक्टिस कर सकते हो तीन टर्म्स के साथ भी। आपको पहले दो टर्म्स में लेना है एक साथ और फिर एक टर्म को अलग रखना है, और उसके बाद जब आपका कम्प्लीटली दो टर्म्स आ जाएंगी डिनोमिनेटर में, फिर से रेशनलाइजेशन कर देना है। मतलब दो, दो बार आपको रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा यहाँ पर। ठीक है, कितनी बार करना पड़ेगा, दो बार। ये सिंपल था एकदम। चलो एक क्वेश्चन और देखते हैं, इतने क्वेश्चन और आते हैं। आपसे बोल रहा है if, if two plus root three, two plus root three divided by two minus root three equals to a plus b root three, a plus b root three, then find a and b, then find a and b. ठीक है, आपके पास एक एक्सप्रेशन दे रखी है two plus root three divided by two minus root three equals to a plus b root three. तो बोल रहा है कि a and b find out करो। ठीक, बड़ा आसान है ये भी। आप क्या करो, रेशनलाइज कर लो। होगा क्या ना, रेशनलाइज करने के बाद जो आपका two plus root three by two minus root three है वो आपकी कुछ a plus b root three की फॉर्म में ऐसे कुछ बनकर आ जाएगी, और जब वो ऐसे बनकर आ जाएगी तो आप कंपेरिजन कर लोगे। तो देखो कैसे, two plus root three divided by two minus root three, तो डिनोमिनेटर का जब मैं रेशनलाइजेशन करूँगा तो ये टू प्लस रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और टू प्लस रूट थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा, साइन चेंज, और इक्वल्स टू में a plus b root three as it is रहा। ठीक, तो अब देखो न्यूमरेटर में two plus root three into two plus root three हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री का स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में फिर से a plus b a minus b यानी कि a square minus b square that is two square minus root three का स्क्वायर, और equals to a plus b root three as it is.
ठीक है, अब न्यूमरेटर में ए प्लस बी का होल स्क्वायर लग रहा है तो ए स्क्वायर तो टू का square four plus B square तो रूट थ्री का square three plus two A B तो two into two four into root three तो फोर रूट थ्री और डिवाइडेड बाय ये आपका टू का स्क्वायर फोर और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और equals to A plus B root three. Clear? तो आपका ये फोर प्लस थ्री आ जाएगा seven seven plus four root three. Denominator में तो वन रह गया, लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, equals to A plus B root three. अब देखो जैसे आपकी फॉर्म दे रखी थी A plus B root three, वैसे सी मेरी लेफ्ट हैंड साइड पर बन चुकी है। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको बस कंपैरिजन करना है। तो देखो ए के प्लेस पर लिखा हुआ है सेवन और बी के प्लेस पर लिखा हुआ है फोर। जब हम कंपैरिजन करेंगे seven plus four root three को A plus B root three से कंपेयर करेंगे तो ए की जगह पर लिखा हुआ है सेवन और बी की जगह पर लिखा हुआ है फोर, और यही मेरे क्या होंगे, आंसर्स हो जाएंगे। सिंपल एकदम। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी वो दे देता है। एक आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है, एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो आप। If five plus three root two divided by five minus three root two, ये आपको इक्वल दिया हुआ है A plus B root two के, ठीक है। तो आपको क्या करना है, find A and B, find A and B. तो ये आप खुद करोगे, do it your self, ठीक है, डी आई वाई, ठीक है। क्या करोगे आप, डी आई वाई करोगे, do it your self. Simple है, लेफ्ट हैंड साइड को रेशनलाइज करना उसको डिनोमीटर को, तो वैसे ही कुछ वो फॉर्म बनकर आ जाएगी A plus B root two के फॉर्म में, और उसके बाद आप क्या कर लोगे, कंपेयर करके ए और बी की वैल्यू निकाल ले लोगे। क्लियर? तो इस तरह के क्वेश्चंस भी हमारे पूछे जाते हैं कभी-कभी, ये आप कर सकते हो, ठीक। तो चलो क्लास को एंड करते हैं। और फिलहाल नंबर सिस्टम के ये कुछ नंबर सिस्टम वैसे तो बहुत बड़ा है, ठीक है, तो कुछ एकेडमिकली जो हमारे पास में देखे जाते हैं टॉपिक्स वो हम यहाँ पर एंड कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास हमारा नेक्स्ट टॉपिक से शुरू होगा, ठीक है। जो नेक्स्ट क्लास होगी हमारी उसमें हम न्यू टॉपिक लेंगे, ठीक है, क्या लेंगे हम, न्यू टॉपिक। चलो तब तक के लिए bye bye, take care and please subscribe the channel, ठीक है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, ठीक है, और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करो। चलो बाय बाय।